स्पीकर Om Birla की बेटी ने पहले ही प्रयास में यूपीएससी की परीक्षा पास की तो सोशल मीडिया पर कुछ लोगों ने उन्हें टारगेट करना शुरू कर दिया। फेमस यूट्यूबर ध्रुव राठी के पैरोडी अकाउंट से भी दावा किया गया था कि उनके पिता के प्रभाव के कारण वह सफलता हासिल कर सकी है। अब Anjali Birla ने कानूनी रास्ता अपनाया है। पैरोडी अकाउंट का मतलब होता है कि वो अकाउंट जो दिखने में बिल्कुल असली अकाउंट की तरह ही होता है। इस तरह के अकाउंट आमतौर पर पॉपुलर व्यक्ति और सेलिब्रिटियों का होता है। इनको दूसरे शब्दों में फैन पेज भी कहा जा सकता है। कई बार पॉपुलर व्यक्ति की जानकारी में होते हुए पैरोडी अकाउंट बनता है और पैरोडी अकाउंट की आड़ में लोग ऐसी बातें कहते हैं जो वो पब्लिकली नहीं बोलना चाहते हैं। अपनी पहचान छुपाकर दूसरों पर व्यक्तिगत तौर पर भी टिप्पणी की जाती है और पहचान इसलिए छुपाई जाती है ताकि मामला बढ़ने पर उन पर लीगल एक्शन ना लिया जाए या एक्शन लिया जाए तो पैरोडी अकाउंट का हवाला देकर वो बच जाए। ऐसे ही कुछ मामला ध्रुव राठी के द्वारा किया गया था, उसी पर अब बवाल छिड़ गया है। क्या कुछ है मामला, क्यों ध्रुव राठी की बढ़ गई है मुश्किलें, सब कुछ विस्तार से बताएंगे। चलिए शुरू करते हैं। यूट्यूबर ध्रुव राठी की बड़ी मुश्किलें, Om Birla की बेटी पहुंची Delhi high court, social media पर व्यक्तिगत टिप्पणी का मामला। नमस्कार, आप देख रहे हैं capital TV और मैं हूं आपके साथ पारुल त्रिपाठी। लोकसभा के स्पीकर Om Birla की बेटी Anjali Birla IRPS अधिकारी है। उन्होंने Delhi high court में मानहानि का केस दायर किया है। उन्होंने social media post को हटाने की मांग की है जिसमें झूठे आरोप लगाए गए हैं कि अपने पिता के प्रभाव के कारण उन्होंने पहले ही प्रयास में यूपीएससी की परीक्षा पास कर ली थी। अंजलि ने मानहानि के मुकदमे में इस बात का जिक्र किया है कि कई social media posts उनके बारे में भ्रामक और झूठी जानकारी फैला रहे हैं। उन्होंने इसे अपमानजनक प्रकृति बताया है। उन्होंने कहा कि इन झूठे और आधारहीन आरोपों से वादी की प्रतिष्ठा को नुकसान पहुंचाने की मंशा का पता चलता है। जस्टिस नवीन चावला की पीठ ने इस मामले को जल्द सुनवाई करने पर सहमति जताई। अंजलि की ओर से वरिष्ठ अधिवक्ता राजीव नायर ने मामले को तत्काल सूचीबद्ध करने और सुनवाई की मांग की थी। अंजलि की ओर से कहा गया है कि कई लोग सच्चाई जाने या किसी सबूत के बिना उनकी पेशेवर प्रतिष्ठा को पूरी तरह से नष्ट करने का प्रयास कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि इसके पीछे मंशा उन्हें टारगेट करके मौजूदा सरकार के खिलाफ विवाद पैदा करना है। ये भी कहा गया है कि सूट प्रतिवादियों को वादी और उनके पिता Om Birla सहित उनके परिवार के सदस्यों की प्रतिष्ठा को कलंकित करने से रोकने के लिए भी दायर की गई है।
Anjali Birla ने हाल ही में एक प्रतिनिधि के माध्यम से साइबर सेल महाराष्ट्र के पास ज्ञात और अज्ञात कई Twitter यूजर्स आदि के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई है। अब इस मामले में ध्रुव राठी कैसे फंसे? Lok Sabha Speaker Om Birla की आईएएस बेटी Anjali Birla को लेकर सोशल मीडिया पर जमकर बवाल उठा था। सोशल मीडिया पर लोगों ने Anjali Birla के बिना यूपीएससी का एग्जाम पास किए सिलेक्ट होने को लेकर कई दावे किए थे। हालांकि ये सभी दावे बाद में झूठे साबित हुए। अब इस मामले में एक यूट्यूबर को Anjali Birla के खिलाफ झूठा दावा करना भारी पड़ गया है। इसको लेकर महाराष्ट्र पुलिस ने यूट्यूबर ध्रुव राठी के पैरोडी अकाउंट के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है। ध्रुव राठी ने बीते दिनों अपने सोशल मीडिया एक्स पर चल रहे पैरोडी अकाउंट में ये दावा किया था। दरअसल बीते दिनों कोटा सांसद Om Birla के दूसरी बार लोकसभा स्पीकर बनने के बाद सोशल मीडिया पर उनकी बेटी को लेकर कई दावे सामने आए। इनमें कहा गया कि स्पीकर बिरला की बेटी Anjali Birla ने बिना यूपीएससी एग्जाम को क्रैक किए बिना ही आईएएस बन गई हैं। हालांकि जब मामले की पड़ताल की गई तो ये मामला झूठा पाया गया। इधर एक मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार महाराष्ट्र के रहने वाले यूट्यूबर ध्रुव राठी के नाम से बने पैरोडी अकाउंट से झूठ फैलाने की कोशिश की गई। इसको लेकर अब महाराष्ट्र पुलिस ने उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया था। पुलिस इस मामले की जांच कर रही है कि ध्रुव राठी का पैरोडी अकाउंट से क्या कनेक्शन है, क्या ध्रुव राठी इस अकाउंट को चलाते हैं या नहीं। बीते दिनों सोशल मीडिया पर Anjali Birla के यूपीएससी परीक्षा पास नहीं करने को लेकर जमकर झूठे दावे किए गए। इस मामले में बिरला परिवार के एक सदस्य ने ध्रुव राठी के खिलाफ पोस्ट कर अंजलि की बदनामी करने और बिना अनुमति के उनकी फोटो इस्तेमाल करने का आरोप लगाते हुए शिकायत दी। इस पर मुंबई पुलिस ने भारतीय न्याय संहिता की धाराओं में मानहानि, देश के अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर छवि खराब करने, शांति भंग करने और आईटी एक्ट की धाराओं के तहत जांच शुरू कर दी है। इस मामले में केस दर्ज होने के बाद ध्रुव राठी के पैरोडी अकाउंट से ट्वीट कर मामले में माफी मांगी गई थी। माफीनामे में लिखा गया था कि महाराष्ट्र साइबर सेल द्वारा जैसे निर्देशित किया गया है, मैंने Anjali Birla पर अपने सभी पोस्ट और टिप्पणियां हटा दी हैं। मैं माफी मांगना चाहूंगा क्योंकि मैं तथ्यों से अनजान था और किसी और के ट्वीट को कॉपी कर इसे साझा किया था। हालांकि ध्रुव राठी का अभी तक इस मामले को लेकर बयान नहीं आया है। Anjali Birla के बारे में सब कुछ। लोकसभा अध्यक्ष Om Birla की बेटी Anjali Birla सोशल मीडिया पर खूब ट्रेंड कर रही हैं, जिसमें दावा किया जा रहा है कि लोकसभा अध्यक्ष की बेटी ने बिना कोई पेपर या इंटरव्यू दिए पहले प्रयास में ही यूपीएससी परीक्षा पास कर ली है। हर ट्रेंडिंग पोस्ट में ये कहने की कोशिश की जा रही है कि Anjali Birla को लोकसभा अध्यक्ष की बेटी होने का फायदा मिला है, लेकिन क्या ये वाकई सच है? आइए एक बार पता कर लेते हैं। कोटा के सांसद Om Birla ने भारत की 18वीं लोकसभा के अध्यक्ष के रूप में शपथ ली।
जिसके बाद से ही स्पीकर बिरला के परिवार को लेकर सोशल मीडिया पर कई कहानियां तैयार होने लगी, जिनमें से एक उनकी बेटी Anjali Birla को लेकर थी। कोटा और दिल्ली से पढ़ाई करने वाली Anjali Birla के बारे में कहा जा रहा है कि पिता के प्रभाव के कारण यूपीएससी परीक्षा दिए बिना ही सिविल सेवक बनने का मौका उन्हें मिल गया था। लेकिन इससे इतर सच्चाई ये है कि Anjali Birla ने पहले प्रयास में ही यूपीएससी परीक्षा पास की है। Anjali Birla Lok Sabha Speaker Om Birla की छोटी बेटी हैं। अंजलि ने कोटा के सोफिया स्कूल से बारहवीं तक पढ़ाई की। इसके बाद उन्होंने दिल्ली यूनिवर्सिटी के रामजस कॉलेज से राजनीति विज्ञान की डिग्री हासिल की थी। कॉलेज में पढ़ाई के दौरान ही Anjali Birla ने यूपीएससी परीक्षा की तैयारी शुरू कर दी थी। साल 2019 में उन्होंने लोक सेवा आयोग की आयोजित सिविल परीक्षा में शामिल हुई थी। इस परीक्षा में अंजलि ने पहले ही अटेम्प्ट में उसे पास कर लिया था। इस समय वो केंद्रीय रेल मंत्रालय में नौकरी कर रही हैं।
यूपीएससी की साइट पर मौजूद है Anjali Birla का रिजल्ट।
2019 लोकसेवा आयोग का परीक्षा परिणाम 4 अगस्त 2020 को घोषित किया गया था। यूपीएससी की तरफ जारी एक प्रेस नोट के जरिए आयोग अपने नियम 16 भाग 4 और 5 के अलावा आयोग चुने हुए स्टूडेंट्स के अलावा आयोग एक रिजर्व लिस्ट भी तैयार करती है, जिसमें मेरिट लिस्ट में चुने गए अभ्यर्थी के बाद के कुछ छात्र होते हैं, जिनमें से भारत सरकार के कार्मिक विभाग से इन आठ सौ उनतीस बच्चों में से नवासी बच्चों को चुना जाता है, जिसमें स्पीकर Om Birla की बेटी भी शामिल थी। संघ लोक सेवा आयोग की वेबसाइट upsc.government.in पर उनका रिजल्ट मौजूद है। इसके अनुसार Anjali Birla ने यूपीएससी मेंस परीक्षा में सात सौ सड़सठ और इंटरव्यू में एक सौ छिहत्तर मार्क्स हासिल किए थे। यूपीएससी 2019 परीक्षा में उनके कुल मार्क्स नौ सौ तिरपन थे। ये उनका पहला अटेम्प्ट था। इसको लेकर Anjali Birla पर आरोप लगाया जा रहा था कि Om Birla की वजह से वो सिविल सर्विसेज में सेलेक्ट हुई थी। अब इसी को लेकर Anjali Birla कोर्ट पहुंच गई हैं और मानहानि का केस उन्होंने दायर कर दिया है। आपकी इस खबर पर क्या राय है, कमेंट सेक्शन पे हमें जरूर बताएं। बाकी देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए capital TV.